नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल nayan gk world में। आज हम देखने वाले हैं world bank से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो क्वेश्चंस है इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ सेलेक्टेड भी है, इसीलिए आप वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और यूं ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। तो स्टार्ट करते वीडियो। पहला क्वेश्चन है, विश्व बैंक की स्थापना क्यों की गई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान क्षतिग्रस्त अर्थव्यवस्थाओं के पुनर्निर्माण के लिए। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए क्या क्यों की गई थी विश्व बैंक की स्थापना? विश्व बैंक की स्थापना के पीछे मुख्य उद्देश्य द्वितीय विश्व युद्ध से बर्बाद हुई अर्थव्यवस्थाओं के आर्थिक पुनर्निर्माण और विकास के लिए सदस्य देशों को दीर्घकालीन पूंजी प्रदान करना था। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा कथन सही है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, imf का प्रत्येक सदस्य स्वचालित रूप से विश्व बैंक का सदस्य बन जाता है। काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, जो आई एफ एस सी, ठीक है, जो I F, I F C जो है वो क्या है, इसकी स्थापना जो है 1956 में की गई थी, बट ऑप्शन में कितना दिया है 1948 में, इसीलिए I F C जो है गलत है। बाकी जो तीन ऑप्शन दिए हैं वो क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ibrd में कुल कितने सदस्य देश होते हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कितने सदस्य देश होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 189। बैंक का सदस्य बनने के लिए ibrd समझौतों के अनुच्छेद, अनुच्छेदों के तहत किसी भी देश को पहले अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसको हम बोलते हैं imf, में शामिल होना चाहिए। वर्तमान में ibrd में 189 सदस्य हैं। विश्व बैंक समूह की प्रत्येक संस्था के सदस्यों की संख्या अलग-अलग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत का वोट शेयर 10% है, जो कि क्या है, गलत है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के वोट शेयर में भारत की हिस्सेदारी कुल वोट का दो दशमलव चौंसठ प्रतिशत है, जबकि 2000 अप्रैल 2018 तक imf में भारत का कोटा दो दशमलव छिहत्तर प्रतिशत है। इंपॉर्टेंट है, तो ये जो ऑप्शन डी है गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक समूह के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B, David Malpass. Important है, विश्व बैंक समूह के वर्तमान अध्यक्ष डेविड मलपास है। वह विश्व बैंक समूह के तेरहवें अध्यक्ष है। उन्हें अप्रैल 2019 को विश्व बैंक समूह के कार्यकारी निदेशक मंडल द्वारा चुना गया था। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट बताइए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, एडम स्मिथ विश्व बैंक के संस्थापक पिता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे विश्व बैंक समूह के अध्यक्ष के रूप में कभी नियुक्त नहीं किया गया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, बताइए फटाफट क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A, Paul Krugman. Important है, जो पॉल क्रुगमैन है एक अमेरिकी अर्थशास्त्री है जो वर्तमान में सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क के ग्रेजुएशन जो ग्रेजुएट सेंटर में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर है। उन्हें कभी भी विश्व बैंक समूह के अध्यक्ष के रूप में नहीं नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व बैंक का कार्य नहीं है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बताइए फटाफट क्या होगा इसका सही आंसर, कमेंट बॉक्स में बताइए।
क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मुख्य रूप से उत्पादक गतिविधियों के लिए ऋण प्रदान करना। ठीक है, जो विश्व बैंक है सदस्य देशों के विकास कार्यों के लिए ऋण उपलब्ध कराने में मुख्य भूमिका निभा रहा है। यह पाँच से पच्चीस वर्षों के लिए दीर्घकालिक ऋण प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान विश्व बैंक समूह का हिस्सा नहीं है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, विश्व व्यापार संगठन। जो विश्व व्यापार संगठन या विश्व व्यापार संगठन विश्व बैंक समूह का हिस्सा नहीं है। विश्व बैंक समूह में पांच संस्थाएं हैं, अर्थात पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक जिसको हम बोलते हैं ibrd बैंक, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ जिसको हम बोलते हैं आईडीए, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम जिसको हम बोलते हैं आईएफसी, और जो है बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी जिसको हम बोलते हैं एमआईजीए, और अंतर्राष्ट्रीय निपटान केंद्र निवेश विवाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A, Washington DC. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक की स्थापना कब की गई? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, 1944। इसी प्रकार के वीडियो को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। मेरे चैनल पर डेढ़ हज़ार से भी ज़्यादा वीडियोस है, आप उन वीडियोस को वॉच कीजिए और अपना स्कोर चेक कीजिए। वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए धन्यवाद।